Hello friends, welcome to my channel. तो फिर आज हम द डिस्टेंट विंडो का चैप्टर नाइन डिस्कस करेंगे। तो चैप्टर नाइन थोड़ा लंबा है, लेकिन मैं ट्राई करूँगी कि कम से कम टाइम में इसको ख़त्म कर सकूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। चैप्टर नाइन में क्या होता है कि नंदो को जो है बाहर सोने की आदत है गर्मी के मौसम में, क्योंकि अंदर उसको बहुत गर्मी होती थी और जो होती है ना ह्यूमिडिटी, चिपचिपापन होता है, उससे उसको बहुत इरिटेट होता था, इसीलिए वो बाहर चटाई डाल के सोता था। चटाई क्या होती है ना, जो रस्सी से बनाई गई, रस्सी को बुन के बनाई गई जो बेड होती है उसको चटाई बोलते हैं। आपने गांव में देखी होगी, रॉपकॉट बोलते हैं उसको इंग्लिश में। तो नंदो उसमें सोता था। नंदो अक्सर लेट ही आता था काम से, क्योंकि वो एक्स्ट्रा काम करता था, एक्स्ट्रा पैसे कमाने के लिए साहब लोगों से। तो फिर अक्सर वो चटाई पूरे दिन खाली ही रहती थी। कभी कभी वो जल्दी आ जाता था तो उस चटाई पे बैठ के वो सिगरेट पीता और सिगरेट पी पी के पार्वती को ऑर्डर देता रहता कि मुझे पकौड़े ला के दो, अदरक वाली चाय ला के दो, मसाले वाली चाय ला के दो। फिर पार्वती से हाथ पैर भी दबाने को बोलता, अपना मसाज भी करवाता। तो नंदो पार्वती को आप देख सकते हो कि एज ए सर्वेंट ही समझता है। उसके लिए सर्वेंट और वाइफ में ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। वो ऐसे ही पार्वती को ऑर्डर करता है और पार्वती को कोई हक नहीं है उसको मना करने का, वो जो बोलता है उसको सुनना पड़ेगा। लेकिन जब नंदो नहीं होता है, मतलब लेट आता है अक्सर, शाम को पार्वती क्या करती है, चटाई खाली होती है तो शाम को पार्वती वहाँ बैठ के एम्ब्रॉयडरीज कर रही होती है। एम्ब्रॉयडरी से हमको पता चलता है कि पार्वती को एक और चीज़ का शौक़ है, जिसका जो है एम्ब्रॉयडरीज बनाने का उसको बहुत शौक़ है। तो उस शाम को भी पार्वती वैसे ही बैठी हुई थी वहाँ पे, लेकिन उस बार एम्ब्रॉयडरी नहीं ली थी, लेकिन वो कुछ एक सिला रही थी, कुछ एक ड्रेस में बटन लगा रही थी। तो वहीं वो वैसे ही अकेले बैठी हुई थी, बहुत ही टायर्ड दिख रही थी। वो अपनी आत्मा से और अपने शरीर से दोनों से ही टायर्ड लग रही थी। शरीर से टायर्ड हम जानते हैं कि वो सुबह सुबह बहुत काम की है और मेम साहब नहीं आए, उस चक्कर में साहब जल्दी आ गए, तो उसकी वजह से उसको बहुत भाग दौड़ करनी पड़ी। तो शरीर से टायर्ड होना तो जायज़ है, लेकिन स्पिरिट से वो क्यों टायर्ड है ये समझना बहुत ही मुश्किल है, क्योंकि पार्वती हम स्टार्टिंग से देखते आ रहे हैं एक बहुत ही पजलिंग कैरेक्टर है। वो बोलती कुछ है, करती कुछ है, सोचती कुछ है, बहुत ही मतलब बातों को घुमा फिरा के बोलती है। तो पार्वती बैठी हुई है, उनके घर के एक साइड में स्लम यानी बस्ती एरिया है और दूसरी साइड में जो है एक खुला मैदान है और सामने से एक रोड जाता हुआ है, एक रास्ता जाता है। रास्ते में लोग आना जाना करते रहते हैं, कभी-कभी गाड़ियाँ भी आ जाती है और कभी-कभी बहुत यूनिक टाइप की गाड़ियाँ बहुत रेयरली भी आती है। तो पार्वती अक्सर उन लोगों को देखती रहती है, रोज़ देखते देखते उसके लिए तो कॉमन बात हो गई। तो वहाँ पे जो लोग पार्वती को देखते थे बैठे हुए, उनको ऐसा लगता था जैसे कि ये कोई लव लॉन वुमेन है। लव लॉन वुमेन मतलब वो औरत जिसने अपने प्यार को खो दिया हो या फिर अपने प्यार से दूर हो गई है, याद कर रही है अपने प्यार को, उसको लव लोन वुमेन कहते हैं।
तो फिर इसका क्या है मतलब ये है कि पार्वती का कोई लवर है जिसको वो मिस कर रही है, या फिर नंदू से शादी करने से पहले कोई हुआ करता था उसको मिस कर रही है। लेकिन नहीं, पार्वती अगर हिस्ट्री में देखा जाए तो फिर उसकी पास्ट लाइफ में उसका कोई लवर नहीं था। तो फिर बात थी क्या? ऐसा हो सकता है कि उसको जो उसने एक्सपेक्ट किया हो, सब लोग एक्सपेक्ट करते हैं कि मेरा हस्बैंड ऐसा होना चाहिए, मेरा पति ऐसा होना चाहिए, मेरी पत्नी ऐसी होनी चाहिए, उसने भी एक्सपेक्टेशंस की होंगी, लेकिन शायद उसको वैसा पति नहीं मिला। जैसा कि हम जानते हैं पार्वती नंदो को बिल्कुल पसंद नहीं करती और ना ही उससे प्यार करती है। तो फिर उस चीज़ का अफसोस भी हो सकता है। और एक चीज़ भी हो सकता है कि वो हमेशा घर पे अकेले ही रहती थी, पार्वती की पड़ोस वाले उससे ज़्यादा बातचीत नहीं करते थे, उसके कोई दोस्त भी नहीं थे और नंदो भी बाहर रहता था, फैमिली में कोई और कोई था भी नहीं, तो शायद इसलिए बहुत वो अकेला फील करती थी, वो चीज़ भी हो सकती है। फिर पार्वती याद करने लगती है उस टाइम को जब वो अनमैरिड थी, मम्मी कुंवारी थी, अपने मम्मी पापा के साथ रहती थी, तभी वो एक टॉम बॉय हुआ करती थी। टॉम बॉय मतलब उन लड़कियों को बोलते हैं जो कि अक्सर मतलब लड़कों जैसा बिहेवियर दिखाते हैं। नॉर्मली हम बोलते हैं ना, लड़के ऐसे होते हैं, लड़कियाँ ऐसी होती है, लड़कियाँ ज़्यादा रोती है, लेकिन लड़के ज़्यादा लड़के नहीं रोते हैं, लड़कों को दर्द नहीं होना चाहिए। तो ऐसा टाइप का जो पुराने टाइप का ख्यालात वो दिखाया है राइटर ने यहाँ पे। पार्वती एक टॉम बॉय है जो कि लड़कों की तरह ज़्यादा रहती है, बाहर घूमना फिरना, फिशिंग करना, पेड़ पे चढ़ जाना, इवन if खेलती भी थी वो लड़के दोस्तों के साथ, उसकी लड़की कोई दोस्त नहीं थी। घर जब वो वापस आ जाती तो फिर माँ को चीख चीख के बुला के कहती कि माँ मुझे खाना दो, मुझे बहुत भूख लगी है। तो फिर माँ उसके हमेशा गुस्सा करती कि अरे लड़की हो, थोड़ा कुछ काम धाम सीख लो, मेरे घर के काम में मदद कर लिया करो, क्या ऐसे लड़कों की तरह बाहर घूमती रहती हो। तो फिर यहाँ पे फिर से देखिए जो पुरानी की थिंकिंग है, लड़कियों को ये करना चाहिए, लड़कों को वो करना चाहिए, यहाँ पे वही चीज़ दर्शाई गई है। तो पार्वती की माँ के ये कहने पे पार्वती क्या करती थी, पूरा बचपना करके बात टाल देती थी, नज़रअंदाज करती थी, फिर अपना झाड़ू लगाना या फिर बर्तन साफ़ करना या फिर कपड़े सुखाना, कपड़े धोना, कुछ ना कुछ ना कुछ जो उसका काम था वो कर देती थी। बहुत तेज़ थी वो अपने काम में और काम निपटा निपटा के अगर उसकी माँ ज़्यादा कुछ बोलती तो फिर वो अपने पापा को बुलाती और कहती कि पापा देखो ना, ये कैसी औरत है, इसको बस अकेले बैठना है, आराम से आराम करना है और एक बच्ची से काम करवा रही है। तो फिर पार्वती के पापा की पार्वती बहुत लाडली थी, उसके पापा उससे बहुत प्यार करते थे और हमेशा उसी की साइड लेते थे और माँ, उसकी माँ को बोलते थे कि अरे तुम क्यों उसको ऐसा बोल रही हो, छोटी बच्ची है वो, कितना काम करवाओगी उससे, बच्ची है बड़ी हो जाने दो फिर काम नहीं करेगी क्या। तो फिर इससे पता चलता है कि पार्वती बहुत ही ज़्यादा क्लोज़ थी अपने पापा से, अपनी माँ से वो इतनी क्लोज़ नहीं थी।
और शायद इसी क्लोजनेस की वजह से पार्वती तैयार हो गई नंदो के साथ शादी करने के लिए, ये जानने के बावजूद भी कि वो उससे डबल उम्र का है, उसके पिता के उम्र का है। और उसमें ऐसा कुछ भी नहीं है जो मतलब पार्वती को जैसा कैरेक्टरिस्टिक्स या जैसा गुण चाहिए, जैसा पसंद है, वैसा कुछ भी नहीं है नंदो में। ना ही उसको नंदो से प्यार है, लेकिन फिर भी सिर्फ अपने पिता का कर्जा उतारने के लिए, क्योंकि उनके बीच इतनी स्ट्रॉन्ग बॉन्डिंग थी, इसीलिए वो ये शादी कर लेती है। तो फिर न पार्वती जब वहाँ बैठी हुई होती है, बहुत सारे लोग आते हैं कुएँ से पानी भरने के लिए, तो फिर औरतें उनको बैठे हुए देख के सोचने लगते हैं, आपस में बात करते हैं कि अरे क्या ये ऐसे कैसे खाली में बैठी हुई है, आ, घर में तो हाउसवाइफ जो होती है, जो घर की गृहिणी होती है, उसको तो बहुत सारे काम करने होते हैं, इतना तो कम काम नहीं होता। हाँ, खाना बनाना, झाड़ू पोछा लगाने के अलावा भी बहुत काम होते हैं, जैसे कि जो चावल वगैरह साफ़ करना होता है और भी लकड़ी काटना होता है, क्योंकि उस टाइम में काट हम जानते हैं लकड़ी का चूल्हा हुआ करता था, जैसा मैंने बताया था पहली वीडियो में, तो लकड़ी वगैरह काटना पड़ता है। फिर भी ये ऐसे ही बैठी रहती है। लेकिन कुछ औरतें क्या करती थी, वो बोलती थी, उनको दया आती थी इस पर क्यों? क्योंकि बेचारी लड़की, कोई बच्चा नहीं है इसका, अकेले रहती है सारा दिन, पति भी नहीं रहता, लेट से घर आता है, ऊपर से ड्रिंक करके, मतलब नंदो यहाँ पे पता चलता है कि वो ड्रंकर्ड भी है, शराब का भी नशा करता है, स्मोकिंग भी करता है, ऊपर से लेट से घर आता है। बेचारी लड़की अकेली रह रही है, पति ऐसा है और इतनी खूबसूरत लड़की है, ऐसा टाइप का पति मिल गया, कोई बच्चा भी नहीं है, करेगी भी क्या, काम क्या करेगी, शायद इसीलिए वो सैड बैठी है। तो सब लोग अपना अलग-अलग अपना अपना थिंकिंग बना रहे हैं कि पार्वती क्यों सैड बैठी हुई है। उसके बाद थोड़ी देर बाद क्या होता है, जो साहब है यानी कि मुखर्जी साहब, वो अपनी रेड कलर की गाड़ी पे वहाँ आ जाते हैं। पार्वती को देख के अपनी कार उसके सामने ही रोक लेते हैं। फिर वो कार से विंडो से पार्वती को बुलाते हैं और पूछते हैं, अरे तुम क्या यहाँ रहती हो? पार्वती कार के पास जाके कहती है कि हाँ हाँ साहब, मैं यहाँ रहती हूँ। तो साहब उससे वो कहने लगते हैं कि और पार्वती थैंक यू, तुमने मेरी जान बचा ली, तुमने दशरथ ने जो दिया था मीट दिया था, मैंने वो नहीं खाया, मेरी जान बच गई। पार्वती ने कहा कि हाँ सर वो तो दिख रहा है, क्योंकि अगर आपने मीट खा ली होती तो फिर आप ऐसे गाड़ी नहीं चला रहे होते आराम से, आप तो अभी हॉस्पिटल में होते। तो फिर साहब इसका इतने से मन नहीं भरा, वो फिर गाड़ी खोल के गाड़ी से बाहर आ गए और पार्वती से बात करने लगे। बात करते करते जब साहब क्योंकि थैंक्स बोल रहे थे तो फिर पार्वती कहने लगी कि चलिए फिर मेरी एडवाइस आपको काम आई, फिर तो आपको हमेशा अब मेरी एडवाइस लेती रहनी पड़ेगी। साहब बोले कैसी एडवाइस? ना जैसे कि अपना ख्याल रखा कीजिए, हर किसी की बात पे विश्वास मत किया कीजिए, खाना वाना देख के खाइए कि क्या दिया जा रहा है।
साहब कहते हैं कि हाँ ये तो सही बात है। फिर पार्वती कहती है कि साहब आप जितना जल्दी हो सके ना मेम साहब को लेकर आइए। तो साहब को ये लगता है कि शायद वो इसीलिए बोल रही है क्योंकि मेम साहब के आने से पार्वती को जॉब मिल जाएगी, काम मिल जाएगा। तो फिर वही चीज़ सोच के साहब उसको कह देते हैं कि हाँ तुमको जॉब मिलेगी इसलिए बोल रही हो ना। लेकिन पार्वती का एक्चुअली में ऐसा कोई इरादा नहीं था। साहब की ये बात से उसका बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है, उसका जो सेल्फ रिस्पेक्ट है उसको हार्म हो जाता है क्योंकि ऐसा कोई इंटेंशन था नहीं उसका। फिर वो कहने लगी, बस एक अजीब सी स्माइल जो देते हैं ना, एक वियर्ड सी स्माइल दे के कहने लगी कि साहब, क्या आप कभी ऐसे लोग से नहीं मिले जो विदाउट मतलब किसी इंटेंशन के बिना, किसी लक्ष्य के बिना भी बात करते हो, ऐसे ही नॉर्मली बात करते हो? तो साहब बोले कि नहीं, अब तक तो मुझे याद नहीं आ रहा है कि मैंने ऐसे किसी लड़के से या लड़की से या औरत से जिससे भी मैं मिला हूँ ऐसे। तो पार्वती बोलती है कि अच्छा अगर ऐसा है तो फिर आप तो बहुत ही अनलकी हो, दुर्भाग्यशाली हो कि आप किसी अच्छे इंसान से या एक सेल्फ रिस्पेक्ट वाले इंसान से आज तक मिल ही नहीं पाए। तो फिर साहब ये सब सुन के बोलते हैं कि हाँ सही कह रहे हो तुम, अब माफ़ कर दो मुझे मुझे तुम्हें पहचानने में गलती हो गई। मन ही मन वो सोच रहे थे कि पार्वती है तो एक अटेंडेंट की वाइफ, काम तो एक नौकरानी का करती है डाक बंगलों में, लेकिन उसके अंदर एक जो सेल्फ डिग्निटी, एक सेल्फ प्राइड है, वो सबसे अलग है। जनरली लो क्लास पीपल हमेशा यही सोचते हैं कि कैसे काम कर ले, कैसे पैसा कमा ले, ये वगैरह। वो लोग खुद ही खुद के नज़र में खुद को नीचा करके देखते हैं, खुद की ही इज्जत नहीं करते। लेकिन यहाँ पार्वती अपना सेल्फ रिस्पेक्ट भी मेंटेन कर रही है। लगता नहीं है कि ये कोई छोटे घर से या छोटे परिवार से आई है, लगता है कि बहुत पढ़े लिखे बड़े वेल कल्चर्ड फैमिली से आई है। तो फिर जैसी वो दिखती है और जैसी वो है उससे बहुत डिफरेंस है। फिर साहब के माफ़ी मांगने पर पार्वती कहती है कि नहीं नहीं साहब, आप गलत नहीं हो, सबकी ऐसी ही थिंकिंग है कि हम लो क्लास पीपल हैं, हम गरीब लोग हैं, तो फिर हम सोच, हमारी सोच भी छोटी ही होगी। फिर साहब बोलते हैं कि नहीं नहीं, ऐसा किसने कहा, ऐसा भी है कि जो अमीर लोग हैं, जो बड़े बड़े लोग हैं, वो लोग भी छोटी सोच रखते हैं। मैं मिला हूँ ऐसे लोगों से, बहुत लोगों से मिला हूँ। सामने दिखाएंगे कि पूरा साफ नीयत वाले बहुत अच्छे हैं, लेकिन पीछे पीछे अगर देखोगे तो फिर बहुत ही छोटी सोच है उनकी। तभी ऐसे बातें करते करते पार्वती देखती है पास में एक पेड़ होता है, पेड़, पेड़ के पीछे उसके परछाई दिखती है और वो परछाई बहुत ही मतलब उसकी आंखों में एक शार्पनेस होती है, एक गुस्सा होता है उस परछाई में। हालांकि तभी अंधेरा हो रहा होता है तो उसको क्लियरली नहीं दिखता, लेकिन पार्वती समझ जाती है कि वो परछाई किसकी है और ज़ोर से मुस्कुराते हुए ज़ोर से हंसने लगती है अजीब तरह से। तो साहब को भी थोड़ा अजीब लगता है। फिर पार्वती कहती है कि अरे साहब, आप बताने में इतना झिझक क्यों कर रहे हैं, आपकी जगह यहाँ और कोई खड़ा होता तो फिर मुझसे सीधा सीधा पूछ लेता कि अरे तुम क्या रात को डाक बंगलों में आ सकती हो। तो फिर ये सब सुनकर साहब बहुत गुस्सा हो जाते हैं और बोलते हैं कि हाउ डेयर यू, हिम्मत कैसे हुई तुम्हारी मुझसे ऐसे बात करने की, तुम क्या मुझे ऐसे टाइप का लड़का समझती हो।
तो फिर पार्वती बोली कि साहब प्लीज़ मुझे गलत मत समझिएगा, मैं वैसी टाइप की नहीं हूँ। तो साहब बोलते हैं कि पता नहीं, अभी तो मुझे लगने लगा है कि तुम भी वैसी ही टाइप की लड़की हो। तो फिर पार्वती कहती है कि नहीं नहीं, ऐसा नहीं है साहब, मैं तो बस आपको ये समझाने की कोशिश कर रही हूँ कि आप मेम साहब को अपने साथ लेकर आइए, क्योंकि अगर आप नहीं लाएँगे ना तो फिर आपको अकेले देखकर यहाँ पे बहुत लोग हैं जो कि आपको ऑफ़र करेंगे बहुत कम रेट में लड़कियों को ऑफ़र करेंगे, खूबसूरत लड़कियों को आपको एंटरटेनमेंट करने के लिए। यहाँ पे पूरी गैंग है ऐसे लोगों की, वो लोग फ्री में मतलब कम प्राइस में आपको लड़कियाँ सप्लाई करते हैं। आप जैसे बहुत सारे साहब आते हैं उनको सप्लाई करते हैं, मतलब लड़कियाँ जैसे कोई चीज़ है उनको सप्लाई किया जा रहा है एंटरटेनमेंट पर्पज़ के लिए। मतलब कैसे टाइप के साहब वहाँ आते थे और कैसे ये लोग हैं जो उनको बेच भी रहे हैं। तो फिर ये सुन के साहब थोड़े हैरान हो गए। फिर पार्वती कहने लगी, और आपको पता है ये जो पूरा गैंग है ना, उसका जो लीडर है वो है नंद राउत। साहब ने पूछा क्या, कौन, क्या नाम है ना? नंद राउत। तो साहब बोले कि ये नाम कहीं सुना सुना सा लग रहा है, खैर मैं इसको याद रखूँगा। फिर ऐसा कह के वो गाड़ी में, अपने गाड़ी में वापस बैठ के वहाँ से निकल जाते हैं। लेकिन गाड़ी में बैठे बैठे वो बार बार यही सोच रहे होते हैं कि उन्होंने ये नाम कहीं तो सुना है, कहीं तो सुना है, बट उन्हें याद नहीं आ रहा होता है। फिर उन्हें याद आता है कि वो पार्वती से उसका नाम ही पूछना भूल गए। लेकिन अभी पूछ के भी क्या फ़ायदा, वो थोड़ी ना पार्वती को कोई काम दे रहे, नाम जान के भी क्या करेंगे। लेकिन सुबह तो उसने नाम बताया था अपना, पार्वती का नाम उनको याद नहीं था, लेकिन उसका जो टाइटल है राउत, वो उनको याद आ गया। उससे उनको पता चल गया कि अरे इसका भी टाइटल राउत है। फिर बोली वो नंद राउत, राउत राउत, मतलब यार कहीं ऐसा तो नहीं कि ये पार्वती उसी की पत्नी है? हाँ पक्का है, पार्वती पक्का नंद राउत की ही पत्नी है। अरे मुझे कैसे याद नहीं आया, ऐसा वो सोचने लगा। फिर वो सोचने लगा वो नंद राउत तो इतना एजेड आदमी है, जैसा वो बोल रही थी कि लड़कियों को बेचता है नंद राउत, कहीं इसको भी वो वैसे ख़रीद के तो नहीं लाया, कहीं किडनैप तो करके नहीं है लाया, क्योंकि ये लड़की तो बहुत ही सेल्फ डिग्निटी वाली लगती है, किसी छोटे घर से तो आई हुई नहीं लगती है, कहीं अपने मतलब के लिए इसको किडनैप तो करके वो नहीं लाया, क्योंकि हमेशा से ये चलता आ रहा है, लड़कियों की किडनैपिंग होती रही है अपने स्वार्थ के लिए लोग करते हैं। हो सकता है, कौन जानता है पार्वती की हिस्ट्री कैसे आई, वो कैसे शादी की, और लगती भी नहीं है वो छोटे क्लास की है, छोटे फैमिली की। तो यहाँ पे चैप्टर ख़त्म होता है। अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिए और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए और उनको बताइए इस कहानी के बारे में, ताकि हमको और ज़्यादा इनकरेज मिल इनकरेजमेंट मिले। और ऐसे ही हमारे वीडियोस देखते रहिए, एंजॉय करते रहिए, पढ़ते रहिए।